नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका jb classes के यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज अपने बात करेंगे दशराज्ञ युद्ध के बारे में। तो देखिए दशराज्ञ युद्ध के बारे में बात कर रहे हैं अपने। सबसे पहले अपने बात करें कि दशराज्ञ युद्ध का उल्लेख किसमें मिलता है, तो rigveda के सातवें मंडल में उल्लेख मिलता है दोस्तों। किसमें? rigveda का सातवां मंडल, rigveda के सातवें मंडल में इसका उल्लेख है। किस किस के बीच हुआ था? तो राजा सुदास और दस अन्य राजाओं के बीच हुआ था। एक और राजा सुदास थे, दूसरी ओर दस अन्य राजा थे, इसीलिए इसको दशराज्ञ युद्ध कहते हैं। और इसमें राजा सुदास की क्या हुई थी दोस्तों? जीत हुई थी, राजा सुदास इसमें जीते थे। और दूसरी अपने बात करें कि भाई ये जो दशराज्ञ युद्ध है इसमें राजा सुदास का सहयोग किसने किया था? तो दोस्तों राजा सुदास का सहयोग किया था वशिष्ठ ने। किसने किया था? गुरु वशिष्ठ ने किया था। और दस अन्य राजाओं का उल्लेख जो किया था दोस्तों वो किन्होंने किया था? विश्वामित्र जी ने किया था। किसने किया था? विश्वामित्र जी ने दस अन्य राजाओं का सहयोग किया था। और राजा सुदास का सहयोग किया था किसने? वशिष्ठ ने, गुरु वशिष्ठ ने किया था। अब अपने बात करें कि जो विश्वामित्र हैं इनको राजा सुदास ने पुरोहित के पद से हटा दिया था। इसी वजह से विश्वामित्र ने दस राजाओं का एक संघ बनाया और दस राजाओं का संघ बनाकर उसे राजा सुदास के विरुद्ध खड़ा कर दिया। परंतु इसमें जीत किसकी होती है? राजा सुदास की जीत होती है। इसमें अपने बात करें दोस्तों, विश्वामित्र जी की बात करें तो इन्होंने गायत्री मंत्र लिखा है दोस्तों। क्या लिखा है इसने? इन्होंने गायत्री मंत्र के लेखक हैं, गायत्री मंत्र इन्होंने लिखा है। और गायत्री मंत्र का जो उल्लेख है वो rigveda के तीसरे मंडल में मिलता है। किसमें मिलता है दोस्तों? rigveda के तीसरे मंडल में मिलता है। अगर अपने rigveda की बात करें तो जो rigveda है दोस्तों, rigveda में अपने बात करें इसमें दस मंडल हैं, एक हजार अट्ठाईस क्या है दोस्तों इसमें सूक्त हैं, और दस हजार चार सौ बासठ इसमें क्या मिलती हैं दोस्तों? ऋचाएं मिलती हैं। क्या मिलती हैं इसमें? ऋचाएं मिलती हैं। कितनी? दस हजार चार सौ बासठ। दूसरी अपने बात करें कि rigveda में है क्या, तो rigveda में देवताओं की देवताओं की प्रार्थना से देवताओं की प्रार्थना से संबंधित क्या मिलते हैं? मंत्र मिलते हैं। दूसरी खास बात कि भाई rigveda का उच्चारण करने वाला क्या कहता, कहलाता है? अगर rigveda का जो उच्चारण करने वाला है वो क्या कहलाता है? वो कहलाता है दोस्तों होत्र या होता कहलाता है। क्या कहलाता है? होत्र या होता कहलाता है rigveda का उच्चारण करने वाला। तो ठीक है दोस्तों, आज की क्लास में बस इतना ही। नेक्स्ट मिलेंगे अपनी अगली क्लास में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।